लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया में कांग्रेस पार्टी के एक सौ छत्तीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर कांग्रेस पार्टी के उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव सैफ अली नकवी तहसील पलिया पहुंचे, जहां पर कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने उनका फूलमालाओं से स्वागत किया। वहीं कार्यक्रम के दौरान पदाधिकारियों ने अपनी बात कही। इसके साथ ही प्रदेश महासचिव सैफ अली नकवी ने पत्रकारों से प्रेस वार्ता की। वार्ता के दौरान उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि यह सरकार गूंगी, बहरी, ठेके और भाड़े की सरकार है। यह कॉन्ट्रैक्टर, परमिट, सूट बूट और लूट की सरकार है। जहां हिंदुस्तान में करोड़ों किसान परिवार इस सरकार से आस लगाए बैठे हैं और दिल्ली में काले कानून को वापस लेने को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। आंदोलन के दौरान वहीं पैंतीस किसानों की मौत भी हो गई। किसी आंदोलन का हिस्सा बनकर उन्होंने वहां एक हफ्ता बिताया है, जहां लखीमपुर खीरी जिले के कई तहसीलों, जिसमें तहसील पलिया और जिला पीलीभीत के भारी संख्या में किसान दिल्ली पहुंचे हैं और आंदोलन कर रहे हैं। और उनके इस आंदोलन में कांग्रेस पार्टी भी लगातार हर तरीके से सहयोग के लिए खड़ी है। उसमें पंजाब और हरियाणा के जितने भी सांसद हैं वो वही मौजूद है और किसानों का सहयोग कर रहे हैं। लेकिन सरकार इन बातों पर ध्यान न देकर वह कई हजार रुपए करोड़ का पार्लियामेंट बना रही है, आठ हजार पाँच सौ रुपए का दो जहाज खरीद रही है।
देखिए, इस सरकार, ये सरकार गूंगी बैरी सरकार है। ये सरकार ठेके और भाड़े की सरकार है। ये सरकार कॉन्ट्रैक्ट और परमिट की सरकार है, अथवा ये सरकार सूट बूट की सरकार है। और सूट बूट के साथ में मैं कहूँगा ये सरकार लूट की सरकार है। वरना आज भी हिंदुस्तान में करोड़ों जो किसान परिवार हैं आज आस लगाए बैठे हुए हैं। आज पैंतीस किसानों की मौत हो गई। मैं खुद वहाँ पे एक हफ्ता बिता के आ रहा हूँ। मेरे पलिया के, मेरे पीलीभीत के और लखीमपुर के कितने किसान वहाँ पे पहुँचे, पर वहाँ पे मुझे फ़ख्र होता है ये कहते हुए कि चाहे दो महीने लग जाएं, चाहे तीन महीने लग जाएं, इस आंदोलन को सांकेतिक रूप से हर तरीके से हम लोग समर्थन करेंगे।
सरकार को यह समझना होगा कि आप किसान से है, किसान आपसे नहीं है। और किसान जिस दिन तनकर खड़े हो गए तो इस सरकार की उल्टी गिनती दो हज़ार बाईस में चाहे प्रदेश में हो या फिर कहीं और शुरू हो जाएगी और यह सरकार मुंह के बल गिर पड़ेगी। INBCN news के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।